केमिस्ट्री में हम पढ़ेंगे मोल कॉन्सेप्ट। यूनिवर्स की अगर हम बात करें तो वो दो पार्ट में डिवाइड है, एनर्जी और मैटर। मैटर की अगर हम बात करें तो हर एक वो चीज़ जिसमें मास हो और जो क्या करे, स्पेस का कुछ ना कुछ वॉल्यूम ऑक्यूपाई करे, क्या कहलाती है? मैटर। मैटर फर्दर दो क्लासिफिकेशन इसकी कर दी गई, एलिमेंट और कंपाउंड। एलिमेंट की स्मॉलेस्ट यूनिट को क्या बोलते हैं? एटम। और कंपाउंड की स्मॉलेस्ट यूनिट को क्या बोलते हैं? मॉलिक्यूल। एटम जिसमें केवल एक ही एटम प्रेजेंट होगा उसे हम क्या बोलेंगे? एटम। जैसे Fe है, सिल्वर है, कॉपर है, एल्युमिनियम है। अगर ऐसा पार्ट, ऐसी स्मॉलेस्ट यूनिट जिसमें एक से ज्यादा एटम प्रेजेंट है, जैसे CO2, तो इसमें एक कार्बन एटम है, दो ऑक्सीजन एटम है, तो ये क्या कहलाएगा? मॉलिक्यूल। जैसे CaCO3, तो इसमें क्या है, एक से ज्यादा एटम प्रेजेंट है, तो क्या कहलाएगा? मॉलिक्यूल। जैसे वाटर कह लें, वाटर आइस कह लें, तो इसमें क्या है, एक से ज्यादा एटम प्रेजेंट है, तो ये क्या कहलाएगा? मॉलिक्यूल। ठीक, अब समझिए एक और ध्यान देने वाली बात है, अगर हम बात करें जैसे O2, P4, S8, तो अगर हम बात करें तो ये एटम है कि मॉलिक्यूल है, तो इनमें एक से ज्यादा एटम अगर प्रेजेंट है तो क्या कहलाएगा? मॉलिक्यूल। एक से ज्यादा एटम प्रेजेंट यहां भी हैं और यहां भी एक से ज्यादा एटम प्रेजेंट है, ये भी मॉलिक्यूल है और ये भी मॉलिक्यूल है, मगर इस मॉलिक्यूल के सैंपल को क्या बोलेंगे? एलिमेंट। और इस मॉलिक्यूल के सैंपल को क्या बोलेंगे? कंपाउंड। क्यों? तो देखिए, अगर मॉलिक्यूल एक से, देखिए एक ही सिंगल एटम है तो क्या कहलाएगा? एटम। और उसके सैंपल को हम क्या बोलेंगे? एलिमेंट। सैंपल मतलब जिसमें एक से ज्यादा एटम प्रेजेंट हो जाएं। जैसे आयरन का कोई पीस है तो आयरन के पीस को हम क्या बोलेंगे? Fe element. और उसका छोटी सी छोटी यूनिट को हम क्या बोलेंगे? Fe atom, iron atom. Clear? तो देखिए, अगर हम बात करें O2 की, तो इसमें दो एटम प्रेजेंट हैं, तो ये क्या कहलाएगा? ऑक्सीजन मॉलिक्यूल। तो ये मॉलिक्यूल है, मगर इसका जो सैंपल होगा वो कंपाउंड नहीं कहलाएगा, क्या कहलाएगा? एलिमेंट, क्योंकि एक ही टाइप के एटमों से मिलके बना है। कंपाउंड तभी कहलाएगा जब उसमें एक से ज्यादा टाइप के एटम प्रेजेंट हो जाए। तो जैसे अगर हम बात करें CO2 molecule की, तो इस मॉलिक्यूल में दो टाइप के ऑक्सीजन है। टोटल एटम की बात करें तो थ्री एटम है, तीन कार, एक कार्बन है और दो ऑक्सीजन है। ठीक, अगर टोटल एटम हो गए तो इसमें कितने हो गए? थ्री। मगर टाइप ऑफ एटम देखें तो दो ही टाइप के एटम हैं, एक कार्बन एटम और एक ऑक्सीजन एटम। तो कार, एक कार्बन एटम और दो ऑक्सीजन एटम से मिलकर बना हुआ है कौन? CO2 molecule. तो जो CO2 molecule है वो दो टाइप के एटमों से मिलकर बना है, तो इसका जो सैंपल होगा उसे क्या बोलेंगे? कंपाउंड। क्लियर? ऐसी P4 की अगर हम बात करें तो P4 में क्या है, तो इसमें एक से ज्यादा एटम है तो ये मॉलिक्यूल है, मगर एक ही टाइप का एटम है तो इसे, इसके सैंपल को हम क्या बोलेंगे? एलिमेंट। बात करें S8 की, तो इसमें एट एटम है तो ये मॉलिक्यूल है, मगर एक ही टाइप के, केवल एक ही टाइप के एटम इसमें इन्वॉल्व हैं, तो इसका जो सैंपल है वो क्या कहलाएगा? एलिमेंट।
यहाँ बात करें जैसे आइस वाटर की बात कर लें तो ये H2O क्या है, मॉलिक्यूल है, क्योंकि इसमें तीन एटम प्रेजेंट है। और इसका जो सैंपल होगा नहीं, इसका, इसका जो ढेर होगा, इस बहुत सारे मॉलिक्यूल जब वाटर के यहाँ इकट्ठे हो जाएँगे तो उसे क्या बोलेंगे हम, कंपाउंड। क्यों? क्योंकि ये जो मॉलिक्यूल है ये दो टाइप के एटमों से मिलकर बना है। एक से ज्यादा टाइप के अगर एटम इन्वॉल्व हैं मॉलिक्यूल में तो वो उसका जो सैंपल है वो क्या कहलाता है, कंपाउंड। क्लियर? चलिए अब हम बात करते हैं जैसे ऑक्सीजन एलिमेंट। तो ऑक्सीजन एलिमेंट की दो फॉर्म होंगी। एलिमेंट हम कर रहे हैं किसकी बात, ऑक्सीजन की। तो ऑक्सीजन एलिमेंट की दो फॉर्म होंगी, एटॉमिक फॉर्म और मॉलिक्यूलर फॉर्म। मतलब ये ऑक्सीजन किसी भी फॉर्म में हो कहलाएगा वो एलिमेंट। क्यों? क्योंकि एक ही टाइप के एटम इन्वॉल्व हो रहे हैं। अगर सिंगल ऑक्सीजन एटम है तो क्या कहलाएगा, एटॉमिक फॉर्म। अगर एक से ज्यादा ऑक्सीजन जैसे O2 हो गया तो ये क्या कहलाएगा, मॉलिक्यूलर फॉर्म। मगर दोनों का ही सैंपल क्या कहलाएगा, एलिमेंट। ये कंपाउंड नहीं कहला सकता। कंपाउंड के लिए कम से कम दो टाइप के एटम प्रेजेंट होना जरूरी है। क्लियर? जैसे अगर हम बात करें हाइड्रोजन एटम, तो हाइड्रोजन एटम का मतलब है सिंगल एटम H। हम बात करें हाइड्रोजन मॉलिक्यूल की, तो हाइड्रोजन मॉलिक्यूल का मतलब है H2। तो ये मॉलिक्यूल हो गया और ये एटम हो गया। किसका एटम हो गया ये, हाइड्रोजन एटम। और ये किसका मॉलिक्यूल हो गया, हाइड्रोजन मॉलिक्यूल। ये मॉलिक्यूल क्यों हुआ? क्योंकि इसमें दो एटम प्रेजेंट हैं, एक से ज्यादा एटम प्रेजेंट है। वो एटम क्यों हुआ? क्योंकि इसमें एक ही एटम प्रेजेंट है। ठीक, और इनके सैंपल को हम क्या बोलेंगे, दोनों के ही सैंपल को हम क्या बोलेंगे, एलिमेंट, क्योंकि दोनों एक ही टाइप के एटम से मिलकर बने हुए हैं। नेक्स्ट, जैसे हमारे पास कोई एलिमेंट एक्स है, तो इस एलिमेंट एक्स के किसी एक सिंगल एटम को हम कैसे रिप्रेजेंट करेंगे। ठीक, ये जो एलिमेंट एक्स है तो इसको हम कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, एक्स तो क्या हो गया इसका सिंबल, और जेड और ए क्या होते हैं, ये होता है जेड होता है एटॉमिक नंबर और ये क्या होता है मास नंबर। जैसे अगर हम बात करते हैं नाइट्रोजन एलिमेंट की, तो यहाँ पे एक्स की जगह क्या होता है, नाइट्रोजन। ऑक्सीजन एलिमेंट की बात करते हैं तो यहाँ पे एक्स की जगह क्या होता है, ऑक्सीजन। हम हाइड्रोजन एलिमेंट की बात करते हैं तो यहाँ पे क्या होता है, एक्स की जगह एच। ठीक, चलिए तो अब बात करेंगे जेड और ए की। तो जेड मैंने आप बताया क्या होता है, जेड होता है एटॉमिक नंबर। अब एटॉमिक नंबर क्या है, एटॉमिक नंबर होता है number of protons present in an atom या present in nucleus of an atom. किसी भी एटम के न्यूक्लियस के अंदर जितने नंबर ऑफ protons होते हैं वही क्या कहलाता है, एटॉमिक नंबर। मतलब नंबर ऑफ protons equal हो गए एटॉमिक नंबर के, या एटॉमिक नंबर इक्वल हो गया number of protons present in atom या present in nucleus of an atom. ठीक, चलिए बात करें ए की, तो ए क्या कहलाता है, मास नंबर। और मास नंबर क्या होता है, number of protons and neutrons. Proton और neutrons की जो काउंटिंग है उसी नंबर को बोलते हैं मास नंबर। तो यानी कि ए जो होगा वो क्या होगा, number of protons plus number of neutrons present in an atom, या कह सकते हैं present in nucleus of an atom, क्योंकि प्रोटॉन और न्यूट्रॉन एटम के न्यूक्लियस के अंदर प्रेजेंट होते हैं। ठीक, अगर हम निकालना चाहें नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स किसी एटम के अंदर, तो नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स कैसे निकल जाएंगे, ए माइनस पी से। तो देखिए नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स आएंगे A minus number of protons, मतलब नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स इक्वल होंगे किसी भी एटम के अंदर atomic number minus mass number minus proton. और प्रोटॉन को हम, प्रोटॉन किसके इक्वल होते हैं, एटॉमिक नंबर के इक्वल। तो पी की जगह हम क्या लिख सकते हैं, जेड भी लिख सकते हैं। तो नंबर ऑफ न्यूट्रॉन इक्वल आएंगे ए माइनस पी, या कह सकते हैं ए माइनस जेड। एक और टर्म्स है न्यूक्लियॉन्स। अगर हम बात करें न्यूक्लियॉन्स की, तो न्यूक्लियॉन्स का मतलब क्या होता है कि न्यूक्लियस के अंदर जो भी पार्टिकल पाए जाते हैं उन्हें बोलते हैं न्यूक्लियॉन्स। तो न्यूक्लियस किसी भी एटम के न्यूक्लियस के अंदर होते हैं प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। इलेक्ट्रॉन क्या होते हैं, न्यूक्लियस के आउटसाइड में क्या करते हैं, रिवॉल्व करते हैं। तो इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस के अंदर नहीं होते, तो इसलिए वो न्यूक्लियॉन्स नहीं कहलाते। तो न्यूक्लियॉन्स कौन कहलाएंगे, प्रोटॉन एंड न्यूट्रॉन को क्या बोलते हैं, न्यूक्लियॉन्स। तो अगर टोटल न्यूक्लियॉन्स पूछें किसी भी एटम के अंदर तो वो क्या होंगे, प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉनों की जो संख्या है। और प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन की जो काउंटिंग है उसे हम क्या बोलते हैं, मास नंबर। तो number of nucleons present in an atom वो इक्वल होगा number of protons plus number of neutrons, और यह कह सकते हैं मास नंबर के इक्वल आएगा। ठीक, चलिए अब बात करें सब एटॉमिक पार्टिकल की। तो सब एटॉमिक पार्टिकल की अगर हम बात करें तो sub atomic particle of atom, atom के सब एटॉमिक पार्टिकल या कहें फंडामेंटल पार्टिकल। एटम भी छोटे छोटे पार्टिकलों से मिलकर बना होता है जिसे बोलते हैं सब एटॉमिक पार्टिकल या फंडामेंटल पार्टिकल ऑफ एटम। ठीक, और वो कौन है, न्यूट्रॉन, प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन। तो किसी भी एलिमेंट का जो एटम है वो तीन फंडामेंटल पार्टिकल से मिलकर बना होता है या तीन सब एटॉमिक पार्टिकल से मिलकर बना होता है जिसे बोलते हैं न्यूट्रॉन, प्रोटॉन एंड इलेक्ट्रॉन। तो एटम के अंदर क्या प्रेजेंट होगा, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन होंगे, प्रोटॉन होंगे और इलेक्ट्रॉन होंगे। न्यूट्रॉन पे कोई चार्ज नहीं होता, ये न्यूट्रल होता है। प्रोटॉन पे क्या होता है, पॉजिटिव चार्ज, पॉजिटिव नेचर का चार्ज, और इलेक्ट्रॉन पे क्या होता है, नेगेटिव नेचर का चार्ज। ठीक, अगर हम बात करें किसी पर्टिकुलर एटम की तो वो इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल रहता है हमेशा। तो atom is electrically neutral always. क्यों? क्योंकि जितने किसी भी न्यूट्रल एटम में जितने प्रोटॉन होंगे उतने ही क्या होते हैं, इलेक्ट्रॉन्स। प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉनों की संख्या किसके इक्वल होती है, एटॉमिक नंबर के इक्वल। तो जितने प्रोटॉन हैं उतने ही क्या है, इलेक्ट्रॉन हैं। और प्रोटॉन पे जितना पॉजिटिव नेचर का चार्ज होता है, इलेक्ट्रॉन, एक इलेक्ट्रॉन पे उतना ही नेगेटिव नेचर का चार्ज होगा। तो अगर नेट चार्ज की बात करेंगे किसी एटम पे तो वो क्या आएगा, जीरो। तो इसलिए एटम क्या होता है, इलेक्ट्रिक, इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल होता है। क्यों? क्योंकि इसके पास नेट चार्ज क्या होता है, जीरो। देखिए कोई भी स्पेसीज हो तो वो इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल दो कंडीशन में हो सकता है, या तो उस पर नेट चार्ज जीरो हो या वो चार्ज लेस हो। तो एटम चार्ज लेस तो नहीं कह सकते क्योंकि इसके अंदर चार्ज पार्टिकल तो बहुत सारे हैं, प्रोटॉन भी हैं, न्यूट्रॉन इलेक्ट्रॉन भी हैं, मगर नेट चार्ज इसका क्या है, जीरो है, क्योंकि जितने प्रोटॉन हैं उतने ही इलेक्ट्रॉन हैं।
प्रोटॉन पे जितना पॉजिटिव नेचर का चार्ज है, इलेक्ट्रॉन पे उतना ही नेगेटिव नेचर का चार्ज है, तो नेट चार्ज जीरो हो गया, इसलिए ये क्या हो गया, इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल। मगर इसे चार्ज लेस एटम नहीं बोल सकते। तो एटम को हम क्या बोल सकते हैं, इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल बोल सकते हैं। क्यों? क्योंकि नेट चार्ज इसका क्या है, जीरो, मगर इसे चार्ज लेस नहीं बोल सकते क्योंकि इसके अंदर तमाम प्रोटॉन और तमाम इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट होते हैं। क्लियर? जैसे बात करें सोडियम एटम की, तो सोडियम एटम को हम किस टाइप से रिप्रेजेंट करेंगे, एन ए तो क्या हो गया इसका सिंबल, एटॉमिक नंबर इसमें हो गया 11 और मास नंबर इसमें कितना हो गया 23। ये हमारे पास सोडियम एटम है, इसमें से हमने क्या करा, एक इलेक्ट्रॉन को रिमूव करा दिया। एक इलेक्ट्रॉन को रिमूव कराएँगे तो अब इस पे नेट चार्ज आ जाएगा कितना, प्लस का 1 यूनिट, प्लस वन कूलाम नहीं बोलते इसको, प्लस का 1 यूनिट। और एक यूनिट चार्ज कितना होता है, ई, ई मतलब फंडामेंटल चार्ज या स्मॉलेस्ट मिनिमम पॉसिबल चार्ज। वो किसकी वैल्यू कितनी होती है, 1.6 point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन कूलाम। ठीक है, तो यहाँ पे प्लस वन का मतलब है कि पॉजिटिव नेचर का वन फंडामेंटल चार्ज यानी कि वन यूनिट चार्ज है, और एक यूनिट चार्ज का मतलब होता है स्मॉलेस्ट पॉसिबल चार्ज यूनिट, और जिसकी वैल्यू होती है इस शॉर्ट फॉर्म में लिख देते हैं ई, या इसको न्यूमेरिकल वैल्यू होती है 1.6 point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन कूलाम। ठीक, अब हमने जैसे इसमें से एक इलेक्ट्रॉन रिमूव कर दिया तो इस पे प्रोटॉन की संख्या ज्यादा हो गई होगी, क्योंकि यहाँ पे अगर हम बात करें न्यूट्रल एटम की तो इसमें क्या थे, जितने प्रोटॉन कितने थे एटॉमिक नंबर जेड के इक्वल कितने 11। अगर नंबर ऑफ न्यूक्लियंस देखें तो प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन, और वो किसके इक्वल होते हैं हमेशा मास नंबर के, वो कितने हो गए 23। अगर मैं न्यूट्रॉन देखूँगा तो ए माइनस जेड यानी कि 12, और इलेक्ट्रॉन देखूँगा तो वो इस समय प्रोटॉन के इक्वल होंगे, क्योंकि न्यूट्रल एटम में एटम हमेशा इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल होता है, किसकी वजह से, जितने प्रोटॉन उतने ही इलेक्ट्रॉन। तो अगर हम सोडियम एटम की बात करें तो इसमें प्रोटॉन कितने थे 11, इलेक्ट्रॉन कितने थे 11 और न्यूट्रॉन कितने थे 12। अब हमने क्या करा, Na plus. अब ये एटम नहीं कहलाएगा, अब ये कहलाएगा आयन। जब भी किसी एटम पे प्लस या माइनस चार्ज आएगा तो उसे बोलेंगे आयन, और अगर पॉजिटिव चार्ज आया तो कैटायन और नेगेटिव चार्ज आया तो anion. ठीक, तो इस पे पॉजिटिव चार्ज आ गया है, क्यों? क्योंकि इसमें से एक इलेक्ट्रॉन रिमूव हो गया। एक इलेक्ट्रॉन रिमूव होने का मतलब अब इसमें प्रोटॉन ज्यादा रह गए, इलेक्ट्रॉन कम रह गए, क्योंकि इसमें 11 प्रोटॉन थे, 11 इलेक्ट्रॉन थे, इसलिए नेट चार्ज जीरो था। मगर अब एक इलेक्ट्रॉन निकल के रिमूव हो गया, इसमें से यहाँ से भाग गया है तो रिमूव हो गया है, तो अब इसमें इलेक्ट्रॉन कितने रह गए 10 और प्रोटॉन कितने रह गए 11। तो इसमें एक प्रोटॉन एक्स्ट्रा हो गया, तो अब इस पर एक यूनिट पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा, तो इसे बोलेंगे आयन, और आयन में भी कैसा, कैटायन। अगर पॉजिटिव चार्ज वाला आयन है तो इसे क्या बोलते हैं, कैटायन। तो इसमें प्रोटॉन तो वही रहे 11, न्यूक्लियॉन्स भी वही रहे 23, न्यूट्रॉन भी वही रहे 12, मगर इलेक्ट्रॉन क्या हो गया इसमें से कम हो गया है, कितने हो गए 10। तो अगर किसी पे प्लस वन आएगा तो समझ जाइए उसमें से एक इलेक्ट्रॉन क्या हो जाएँगे माइनस। तो प्लस अगर पॉजिटिव चार्ज है तो इलेक्ट्रॉन क्या हो जाएँगे रिड्यूस हो जाएँगे। तो प्लस वन है तो इलेक्ट्रॉन में क्या कर देंगे माइनस वन, तो इलेक्ट्रॉन की काउंटिंग क्या हो जाएगी चेंज हो जाएगी। तो किसी भी एटम पे अगर चार्ज आता है तो वो क्या हो जाता है आयंस, और उस केस में अब इलेक्ट्रॉन क्या हो जाएँगे चेंज। अगर प्लस चार्ज है तो इलेक्ट्रॉन रिमूव हो गए यानी कि इलेक्ट्रॉन रिड्यूस हो जाएँगे, और नेगेटिव चार्ज आएगा तो इलेक्ट्रॉन इंक्रीज हो जाएँगे। ठीक है, तो इसमें अब क्या हो चुके हैं इलेक्ट्रॉन रिड्यूस हो चुके हैं, बाकी सारी चीजें इसमें क्या रही कांस्टेंट रही। चलिए जैसे एग्जांपल की बात करें दूसरी नेक्स्ट, अगर हम देखें एमजी एटम, तो एमजी एटम को ऐसे रिप्रेजेंट, ये इसकी रिप्रेजेंटेशन है, एटॉमिक नंबर है 12, मास नंबर है कितना 24। अगर हम बात करें एमजी में, तो एमजी से क्या बन गया एमजी प्लस टू, कैसे बना, दो इलेक्ट्रॉन रिमूव हो गए। तो पॉजिटिव चार्ज का मतलब है अगर किसी भी आयंस पे पॉजिटिव चार्ज है तो इसका मतलब है डेफिशिएंसी ऑफ इलेक्ट्रॉन, क्योंकि किसी भी एटम पे पॉजिटिव चार्ज तब आता है जब उसमें से इलेक्ट्रॉन रिमूव हो जाते हैं। तो पॉजिटिव चार्ज का मतलब होता है डेफिशिएंसी ऑफ इलेक्ट्रॉन। तो देखिए अगर बात करें इसमें प्रोटॉन की, तो प्रोटॉन एटॉमिक नंबर Z के इक्वल होंगे कितने 12। न्यूक्लियॉन्स देखें टोटल नंबर ऑफ न्यूक्लियॉन्स, तो वो प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन या कह सकते हैं मास नंबर कितना होगा 24। अगर हम नंबर ऑफ न्यूट्रॉन देखेंगे तो ए माइनस जेड यानी कि कितना आएगा 12। इलेक्ट्रॉन देखेंगे तो प्रोटॉन के इक्वल होंगे कितने 12। मगर इस कंडीशन में देखेंगे तो सारी बातें वही रहेंगी, बस इलेक्ट्रॉन चेंज हो जाएँगे। कितने इलेक्ट्रॉन थे इस Mg में 12, और यहाँ कितने रह जाएँगे Mg plus two में 10 इलेक्ट्रॉन रह जाएँगे, क्योंकि दो इलेक्ट्रॉन अब इसमें से क्या हो गए हैं रिमूव हो गए हैं। क्लियर। तो ये कहलाएगा Mg atom और ये कहलाएगा कैटायन। अब ये Mg atom नहीं बोल सकते, इसे क्या कहलाएँगे कैटायन, क्योंकि एटम तो हमेशा इलेक्ट्रिकली क्या रहेगा न्यूट्रल। और अगर किसी पे भी चार्ज आता है पॉजिटिव का या नेगेटिव का तो वो क्या कहलाते हैं आयंस, और अगर पॉजिटिव चार्ज है तो उसका मतलब है कैटायंस, और पॉजिटिव चार्ज का मतलब है डेफिशिएंसी ऑफ इलेक्ट्रॉन। अगर हमारे पास इस, इस पे इलेक्ट्रॉन पूछेगा तो जेड के इक्वल होंगे यानी कि 12, इसमें इलेक्ट्रॉन पूछेंगे तो जेड कितना है 12, मगर माइनस का क्या कर देना है 2। तो जब भी इलेक्ट्रॉन काउंटिंग करेंगे कैटायन में तो जो भी पॉजिटिव चार्ज है उसको आप क्या कर देंगे माइनस कर देंगे किसमें से, एटॉमिक नंबर में से या नंबर ऑफ प्रोटॉन में से। क्लियर। नेक्स्ट, बिल्कुल सेम इसी तरह ये हो गया। यहाँ कोई भी एटम है हमारे पास, इसमें से एक इलेक्ट्रॉन अगर इसमें ऐड कर देंगे, एक इलेक्ट्रॉन हम क्या कर दें ऐड कर दें, तो इसमें क्या हो जाएगा माइनस चार्ज, क्योंकि अब इसके पास एक इलेक्ट्रॉन एक्स्ट्रा आ चुका है तो इस पर क्या आ गया होगा नेगेटिव चार्ज, तो ये भी क्या कहलाएगा अब आयन, और आयन भी कैसा एनायन। तो जिस आयन पे नेगेटिव चार्ज हो उसे क्या बोलते हैं एनायन। जैसे सी एल एटम, इसकी रिप्रेजेंटेशन ये है, एटॉमिक नंबर है 17 और मास नंबर है 35। तो अगर हम यहाँ बात करें तो इसमें प्रोटॉन कितने होंगे 70 एटॉमिक नंबर के इक्वल, और न्यूक्लियॉन, न्यूक्लियॉन्स कितने होंगे 35 मास नंबर के इक्वल, न्यूट्रॉन होंगे 35 माइनस सेवनटीन कितने आएँगे 18, और इलेक्ट्रॉन भी कितने होंगे प्रोटॉन के इक्वल होंगे 17, क्योंकि ये न्यूट्रल एटम है। तो जितने प्रोटॉन उतने ही इलेक्ट्रॉन और किसके इक्वल होंगे एटॉमिक नंबर के।
यहाँ बात करें, अगर हम एक बात करें तो Cl atom से इसने एक इलेक्ट्रॉन ऐड कर लिया तो क्या बन गया ये Cl ion, यानी कि Cl minus या कैसे बोल सकते हैं इसको anion. तो क्लोरीन एनायन बन गया ये, ठीक। तो इसमें प्रोटॉन न्यूट्रॉन सब वही रहेंगे, मगर इलेक्ट्रॉन क्या होंगे, माइनस का मतलब है एक इलेक्ट्रॉन इसमें ऐड हो गया है, तो इसमें इलेक्ट्रॉन 17 से बढ़ के कितने हो जाएंगे 18। क्लियर। तो बस आपको ध्यान रखना है। तो नेगेटिव चार्ज का मतलब है एनायन या कह सकते हैं एक्सेस ऑफ इलेक्ट्रॉन, इसमें प्रोटॉन क्या हो जाएंगे इंक्रीज। अगर किसी भी आप न्यूट्रल एटम में अगर आप इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन निकालोगे तो वो इक्वल होंगे, और किसके इक्वल होंगे, जेड के। और अगर हम बात करेंगे किसी एनायन की तो उसमें जो इलेक्ट्रॉन निकलेंगे वो क्या होगा, एटॉमिक नंबर में आप मा-, जो भी माइनस चार्ज है उसे प्लस कर देंगे किसमें, इलेक्ट्रॉन निकालते समय। और अगर पॉजिटिव चार्ज है तो इलेक्ट्रॉन निकालते समय क्या कर देंगे, माइनस। तो जब भी आप इलेक्ट्रॉन की काउंटिंग करेंगे तो पॉजिटिव चार्ज को माइनस करना है और नेगेटिव चार्ज को प्लस करना है। क्लियर, ओके।